Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जिसका सॉल्यूशन आप बहुत टाइम से शायद ढूंढ रहे होंगे लेकिन आपको मिल नहीं रहा होगा। तो इस वीडियो में उसका सॉल्यूशन है, ठीक है ना। तो देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है बॉडी के किसी पार्ट में ऐसा दर्द होने लगता है जहाँ ना तो चोट लगी हुई होती है, ना मोच आई हुई होती है और कुछ भी नहीं होता, लेकिन दर्द इतना बुरा होता है, ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने हथौड़ा मार दिया हो, ऐसा लगता है जैसे उस जगह पक गया हो, लेकिन होता कुछ भी नहीं है, वो अंदर नसों में दर्द होता है, ठीक है ना। तो आज मैं आपको नसों में दर्द का इलाज बताऊँगी जो कि आप घर में आराम से कर सकते हैं, बहुत ही बहुत ही आ, कम पैसों में कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मेरे अंगूठे में कई दिनों से बहुत ज़्यादा दर्द है, ऐसा लगता है जैसे अंगूठा पूरा पक गया है, ऐसा लगता है जैसे आ, मतलब किसी ने मार दिया है, टूट गया है, इतना दर्द होता है कि मुझे कम से कम एक हफ्ते से बैंडेड लगाना पड़ रहा था, ठीक है। फिर मेरी बड़ी दीदी आई, उन्होंने मुझे बताया कि इस तरीके से हम बचपन में किया करते थे, ऐसे ही तू कर ले। तो इसके लिए हमें एक कॉटन की ज़रूरत होगी, एक पट्टी की ज़रूरत होगी, ठीक है ना। आगे मैं आपको प्रोसेस बताती रहती हूँ किस किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक तवा लेना है, तवे को गर्म कर देना, गर्म करके उसके ऊपर सरसों का तेल डाल देना है एक चम्मच, ठीक है ना। तो इसको गर्म होने देते हैं, इतने हम तैयारी कर लेते हैं। देखिए मेरे अंगूठे में दर्द है तो अंगूठे के नाप की आपको पट्टी लेनी है, रुई लेनी है, ठीक है ना। तो रुई ले ली है मैंने, रुई लेने के बाद उसको आपको पानी में गीला करना है और अच्छे से हथेली से प्रेस कर लेना है। ये जो प्रोसेस है ये आपके कितने भी सालों का दर्द है वो आपका with in two to three बार करेंगे, दो से तीन बार करेंगे, आपका दर्द गायब हो जाएगा। ऐसा लगेगा कि आपने कोई इलाज करवा लिया है। बहुत लंबे समय से अगर आप कोई दवाई खा रहे हैं या शरीर में कमजोरी आ गई है, उसकी वजह से भी नसों में दर्द हो जाता है, तो ये आप इलाज कर लीजिए, उससे आपका ठीक हो जाएगा। ये जैसे ही सरसों का तेल गर्म होता है उसमें आधी चम्मच आपको हल्दी डाल देनी है, कसूरी हल्दी है, कस्तूरी हल्दी तो वो भी डाल सकते हैं। उसके अंदर ये भीगी हुई कॉटन डाल देनी है और उसको अच्छे से पका लेना है, गैस बंद कर देना है, ठीक है ना। बंद करने के बाद कॉटन डालनी है और ये अच्छे से जब तेल इसके अंदर चला जाए, हल्दी रुई के अंदर चली जाए, तब आपको इसको साइड में एक प्लेट में निकाल लेना है और ठंडे होने का इंतज़ार करना है। इसको बिल्कुल ठंडा ना करें, थोड़ा सा गरम-गरम रहने दें, जिससे कि जहाँ दर्द है वहाँ हल्की हल्की सी सिकाई भी होती रहे, लेकिन गरम इतना रहना चाहिए जिससे कि हमारे शरीर को वो अच्छा लगे, ज़्यादा गरम-गरम नहीं लगाना है, ठीक है ना। तो इसका तेल जो है निचोड़ लेते हैं, ये दूसरी तीसरी बार काम आ जाएगा। इसको एक कटोरी में निकाल के रख लेंगे, ठीक है ना। तो अच्छे से इसको प्रेस करके इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा ऑयल है, जिससे कपड़े ख़राब ना हो और पूरी बॉडी पर ऑयल ऑयल ना हो जाए, तो इस तरीके से कॉटन को निचोड़ कर आपको एक प्लेट में साइड में निकाल कर रख लेना है। आपके एड़ी में दर्द है, कमर में दर्द है, कोहनी में दर्द है, उंगलियों में दर्द है, जहाँ पर भी आपको लगता है दर्द है और मैं दवाई खा चुकी हूँ और इलाज नहीं हो रहा, तो एक बार आप ये करके देख लीजिए, बड़ा आराम मिलेगा आपको, ठीक है ना। अब आपको देखिए थोड़ा सा हल्का हल्का सा गर्म है, इसको हम पट्टी के रूप में बांध लेते हैं। जब भी आप ये पट्टी बांध रहे हैं तब भी आपको क्या करना है, ये तो करते रहिए, साथ साथ दो तीन बार इसको करिए जहाँ दर्द है, और साथ साथ रात को सोने से पहले दूध में कस्तूरी हल्दी डालकर एक चुटकी वो पीकर सोया करें तो दर्द में बहुत जल्दी आराम होगा। ये तो मेरे सच बताऊँ कि मेरे को हफ़्ते से दर्द था और एक से दो बार पट्टी करने में ही ये बिल्कुल ठीक हो गया। तो अगर आपको भी एड़ी में दर्द है, पैरों के तलुओं में दर्द है, कभी-कभी हम एक्स्ट्रा दवाई खा लेते हैं जो बहुत लंबे टाइम से डायबिटीज़ की, थायराइड की दवाई चलती रहती है या कोई ऐसी दवाई होती है हार्ट की जिससे साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं, नसों में दर्द होने लगता है, ठीक है ना, बेचैनी लग जाती है, तो वहाँ पे आप ये वाला तरीका इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और बहुत जल्दी आराम भी मिलेगा। और साथ ही साथ दूध में कस्तूरी हल्दी डालकर भी पिए, उससे भी बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो ये प्रोसीजर आप कर लीजिए, इससे मुझे तो आराम मिल गया है, आप भी करके देख लीजिए, आपको भी ज़रूर आराम मिलेगा। तो देखिए आप इसको अच्छे से तो एक पॉलोथीन की मदद से, पॉलोथीन मैंने पहले कॉटन लगाया, कॉटन के ऊपर एक पॉलोथीन काट कर लगाई, उसके बाद मैं पट्टी बांध रही हूँ, जिससे कि पॉलोथीन से क्या होगा कि जो गर्माहट है थोड़ी देर तक बनी रहेगी और जो तेल है हल्दी वाला वो कपड़ों को ख़राब नहीं करेगा और आप इजीली काम कर पाएंगे। तो ये चीज़ आप करके देखिए, बहुत ज़बरदस्त आराम मिलेगा आपको। बहुत बार ऐसा दर्द होता है जहाँ आयोडेक्स लगा लिया, आपने मूव लगा लिया, कोई भी ऐसा जेल लगा लिया जिससे कि आपको आराम ही नहीं पड़ रहा है, तो एक बार आप ये करके देखिए, बहुत जल्द आराम मिलेगा। मुझे तो आराम मिल गया, अब आप करके देख लीजिए, आपको भी मिलेगा ज़रूर। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि बढ़िया बढ़िया वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपको भी नसों में दर्द है इस तरीके का और बहुत टाइम से इलाज करवा रहे हैं, इलाज नहीं हो रहा है, तो एक बार इसको करके देखिए, इसको ट्राई करते ही आपको आराम मिलना चालू हो जाएगा। ओके, बाय बाय फ्रेंड, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।